तो हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं अपने आज के इस नए वीडियो में। और इस वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़ने वाले हैं, वह Direct एवं Indirect क्या होता है, या नरेशन भी कई बच्चे इसे बोलते हैं। पूरा का पूरा ये आपका इस वीडियो में हम समाप्त कर देंगे प्यारे बच्चों। और साथ ही साथ हम आपको टॉप 15 परीक्षा में पूछे गए क्वेश्चंस भी आज इस वीडियो में कराएंगे। ओके, यानी कि Direct एवं Indirect भी कॉन्सेप्ट एवं ट्रिक्स के साथ आपका खत्म हो जाएगा और क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस हो जाएंगी इस वीडियो में। और ये वीडियो class 11 भी देख सकती हैं, और खासकर तो class 12 वाले स्टूडेंट अगर आ गए तो छोड़ के भी मत जाना, क्योंकि ये नंबर आपका प्यारे बच्चों बिल्कुल पक्का करने वाला है Direct एवं Indirect में। और वादा है मेरा प्यारे बच्चों, एक भी क्वेश्चन आप छोड़ के नहीं आने वाले एग्जाम में, कहीं से भी पूछ लिया जाए। रिक्वेस्ट है कि यार पूरा जरूर देखना, पूरा जरूर देखना प्यारे बच्चों। और अगर अच्छी लगे ना तो एक छोटा सा लाइक करके जाना और सब्सक्राइब हमारे चैनल को करके जुड़ जाना, ताकि ऐसे आने वाले और भी बेहतरीन वीडियोस आपसे मिस ना हो पाए। तो चलिए बिना आपका टाइम वेस्ट करते हुए अपने आज के जो टॉपिक है Direct एवं Indirect, इसको शुरुआत कर देते हैं और बहुत ही खतरनाक तरीके से खत्म भी कर देंगे इस वीडियो में। Let's get start this video. तो प्यारे बच्चों सबसे पहले आइए हम देखते हैं Direct एवं Indirect क्या है। पहले कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हम करते हैं, फिर बाकी क्वेश्चन तो हम फोड़ते चलेंगे आगे। सबसे पहले देखते हैं Direct क्या होता है एवं Indirect क्या होता है। देखिए Direct नाम से ही मालूम चल रहा है, Direct नाम से ही मालूम चल रहा है, जब जब भी हमारा कॉन्वर्सेशन होता है, जब भी आप बातचीत करते हो, आप मान लो आपका दोस्त है, आपका मित्र है, यार है, टीचर है कोई, उससे अगर आपने दोस्तों बात की, ओके, तो जो आपने बात की प्यारे बच्चों, ये क्या होता है, आपस में जो भी बातचीत करते हो, जो भी सेंटेंस बोलते हो एक दूसरे से, मान लो ये आपका प्यारे बच्चों एक फ्रेंड है, एक दोस्त है मोहन, ओके, और ये आप हो, ओके, मोहन ने आपसे कहा कि यार तुम बहुत तेज हो गए हो, तो यहाँ पर जो मोहन ने बात की प्यारे बच्चों वो Direct बात की, तो यहाँ पर इस बात को हम क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों, Direct Speech बोलते हैं, जो मोहन ने आपसे कहा, ठीक है। चलिए, तो लेकिन लेकिन एक बात सोचो, अगर इसी बात को जो मोहन ने आपसे कहा, जो मोहन ने आपसे प्यारे बच्चों कह दिया, अगर उसी बात को अपने पेरेंट्स ने पूछा तो, क्योंकि भाई आपकी तारीफ की है, आप किसी और को नहीं बताओगे, आप इतने तेज हो, आप ये बात नहीं बताओगे यार मोहन जो हमारा मान लो आपका टीचर है वो आपसे कहा कि आप बहुत तेज हो, तो आप किसी और को नहीं बताओगे। ये आप गए छलांग लगा के यार खुश जी मेरे टीचर ने कहा, मेरे टीचर ने कहा कि मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ, तो यहाँ पे प्यारे बच्चों जो बात हुई ना वो प्यारे बच्चों Indirect Speech में ये जो हुई बात उसको हम क्या बोल दिए प्यारे बच्चों, Indirect Speech बोल दिए। आपने दोस्तों कही हुई बात को दोस्तों बाद में जाकर अपने पिता को बताया, दोस्तों Indirect Speech इसको हम बोल देंगे सिंपल। यानी कि पहले एवं दूसरे व्यक्ति की बात को दोस्तों किसी तीसरे व्यक्ति को बताना पर बच्चों वो क्या कहलाता है, Indirect Speech कहलाता है। ये है बात सिंपल। और जो भी बात हम कहते हैं Indirect में, जो भी बातचीत आप करते हैं प्यारे बच्चों Indirect में जो भी बात होता है वो आप हमेशा पास्ट में स्पीच, अगर Direct कोई बात कही गई वो प्रेजेंट में कही गई है ना, तो आप इसको हमेशा Indirect बनाओगे ना तो हमेशा पास्ट में कर दोगे। ओके, जैसे कि मान लो कि आपके टीचर ने कहा, टीचर, जैसे टीचर ने आपसे कहा कि आप बहुत इंटेलिजेंट हो, ओके, तो यहाँ पर सब कुछ वैसा ही रहेगा, यानी कि द टीचर, ओके, और सेट टू का आपको पता है, पर जो टोल्ड हो जाता है, ये छोटी सी बात है, टोल्ड मी डैट, और डैट से हम क्या करते हैं, सेंटेंस को जोड़ते हैं प्यारे बच्चों। ये ध्यान रहे, किसी भी सेंटेंस को हम कैसे जोड़ते हैं, Indirect में बनाते हैं, तो हम डैट से प्यारे बच्चों सेंटेंस को जोड़ देते हैं, और सेट टू का टोल्ड हो जाता है, ठीक है, बाकी सब कुछ वैसा ही रहता है। और जो यहाँ पर बात कही कि you are intelligent, okay, you are intelligent, जो यू होता है ना प्यारे बच्चों, वह इसके हिसाब से प्यारे बच्चों बदल जाता है। Indirect speech में यू इसके हिसाब से बदल जाता है। अभी आगे और भी क्लियर होगा जब हम क्वेश्चन करेंगे, चिंता मत करें। यू जैसे यहाँ पर मी था, मी है ना, तो मी का दोस्तों जो यू हो जाए, तो मी के हिसाब से जो सब्जेक्ट यहाँ पर आएगा वो आई आ जाएगा सिंपल, ठीक है, आई। और आर का दोस्तों हम क्या कर देंगे, यहाँ पर पास्ट कर देंगे, यानी कि वाज इंटेलिजेंट, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर प्रेजेंट में अगर हम आर यूज करते हैं ना, तो पास्ट में वही चीज हम क्या करते हैं, वाज की तरह यूज करते हैं सिंपल। तो यहाँ पर इंटेलिजेंट लिखकर हम यहाँ पर Indirect speech इस तरह बना देंगे। कई बच्चों को कंफ्यूजन रहता है कि यार यहाँ पर ये चीज़ हम कैसे चेंज करें, यू का क्या होगा प्यारे बच्चों, ठीक है। तो आप खुद ही सोचो, यहाँ पर आप आपसे टीचर ने कह दिया कि तुम बहुत इंटेलिजेंट हो भाई, तुम बहुत ही इंटेलिजेंट हो, कौन हो आप, अरे हमारे छात्र तो इंटेलिजेंट हो गई। तो फिर यही बात आपने अपने पिता से कही कि पिताजी मेरे सर ने कहा कि मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ, मेरे सर ने कहा कि मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ, तो आपने अपने आप ही कहा कि मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ। Indirect speech में क्या आपने यूज किया, मैं यूज किया, तो मैं का क्या होगा यहाँ पर, आई यूज हो जाएगा प्यारे बच्चों, ठीक है। तो इस तरह कॉन्सेप्ट पता हो ना तो आपको यहाँ पर कोई रूल नियम लगाने का जरूरत ही नहीं है, ओके। और कई टीचर कहते हैं कि भाई यू है ना, यू हमारा इस जो यहाँ पर ऑब्जेक्ट लिखा होता है ना, इसके अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है, यानी कि यू आपका यहाँ पर दोस्तों मी के अकॉर्डिंग आई हो जाएगा। मी है, मी का हमारा होता है सब्जेक्ट फॉर्म में होता है उसका दोस्तों आई होता है, मी आपका सब्जेक्ट रूप में आई की तरह यूज होता है, तो आई लिखे सभी चीज़ें जो छोटी छोटी चीज़ें हैं सब कुछ आपको क्लियर हो जाएगा, बस वीडियो पूरा देखिए आप। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम क्या करते हैं, टॉप पंद्रह क्वेश्चन जो हमने आपसे कहे सारे क्वेश्चंस को करते हैं, ओके। और हर एक क्वेश्चन के तार आपका दोस्तों कॉन्सेप्ट भी आपका क्लियर होता जाएगा। अगर आपको कुछ चीज़ नहीं पता है तो कॉपी पेन के साथ आपको नोट भी करते चलना है और सीखते चलना है, ठीक है। चलिए तो प्यारे बच्चों Direct एवं Indirect का मेन कॉन्सेप्ट अभी हम दोस्तों पॉइंट आपका यही है कि जो भी बात आपको क्या हो सेंटेंस में आपको बोला गया हो, अगर वो क्या है प्यारे बच्चों उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करनी, अगर वो बात क्या हो सत्य हो, हमेशा क्या वो सत्य बात हो कि नहीं यार ये तो हमेशा ही सत्य है, ये तो कभी झूठ बोला नहीं है, अगर एक साल बाद देखो, दो साल बाद देखो, वो बात हमेशा ही सत्य रहेगी, तो उस उसमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं करनी है, बस आपको सिंपली डैट लगाकर डैट डैट जोड़कर बस उस सेंटेंस को उतार देना है सिंपल, ठीक है। तो इस टाइप का टाइप नंबर वन होता है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे यही देखिए, the man said the sun is the centre of the solar system, यानी कि सूरज क्या है, सोलर सिस्टम का केंद्र है बच्चों। ये बात बताओ क्या दस साल बाद भी झूठी होगी? नहीं सर, ये तो सन तो हमारा सेंटर रहेगा ही रहेगा, okay. The man said that the sun of the solar system, बस जस्ट हमने डैट जोड़ा और बाकी चीजें उतार दी सिंपल। इसी तरह एक और क्वेश्चन हो गया, जैसे कि the teacher said smoke causes cancer, smoke हमारा कैंसर का कारण बनता है, टीचर ने हमें बताया सिंपल, ठीक है। तो क्या 10 साल बाद क्या हमारा स्मोक हमारे लिए वरदान हो जाएगा, क्या हमारी फेफड़े और भी अच्छी हो जाएगी 10 साल बाद? नहीं सर, बात तो सही है, 10 साल बाद भी आप यही बात कहोगे स्मोक केसेस कैंसर, तो हमारी प्यारे बच्चों यह बात क्या है, सत्य है। तो जैसा वाक्य है उसी तरह उतार देना, इसमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं करनी है, यानी कि लिख देंगे सिंपल यहाँ पर सब कुछ उतार देंगे डेट जोड़कर, ओके। उसके बाद हम देखने, अब आगे बढ़ने से पहले, आगे क्वेश्चन को फोड़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कॉन्सेप्ट नंबर दो। कॉन्सेप्ट नंबर दो क्या कहता है बच्चों, इसमें हम देखने वाले हैं ऐसे सेंटेंसेस को जिसमें आपको ऑर्डर दिया जाता हो। क्या दिया जाता हो? ऑर्डर दिया जाता हो, या फिर आपको, आपसे रिक्वेस्ट की जाती है, आपसे रिक्वेस्ट की जाती है कि पंखा चला दीजिए, थोड़ा सा खिड़की खोल दीजिए ना, तो रिक्वेस्ट वाली चीज़ें, फीलिंग आपको सेंटेंस पढ़ के ही होगा क्या ऑर्डर दिया जा रहा है कि रिक्वेस्ट किया जा रहा है, या फिर आपको, आपसे इच्छा की जा रही है कि फिर आपका हो गया प्यारे बच्चों यहाँ पर आपको ब्लेस दिया जा रहा हो, आपको आशीर्वाद दिया जा रहा हो, भाई तुम बहुत ही लंबा जियो, या फिर आपको श्राप भी दिया जाता है, ओके। तो ऐसे सेंटेंस जब हमारे होते हैं ना, तो यहाँ वहां पर प्यारे बच्चों सैड, सैड एवं टू, ये दोनों को हम क्या बदल देते हैं प्यारे बच्चों, इसके अकॉर्डिंग बदल देते हैं। मान लो ये सारी चीजें क्या है प्यारे बच्चों, कोई वर्ड है, कोई मान लो कोई वर्ड है प्यारे बच्चों, ठीक है, इस वर्ड को आपको लिख देना है यहाँ पर एवं इसके आगे ईडी जोड़ देना है। जैसे ऑर्डर आपका दिया जा रहा है तो यहाँ पर आप क्या लिख दोगे, ऑर्डर, ओके, और इसके आगे ईडी जोड़ दोगे, इसके आगे क्या जोड़ दोगे प्यारे बच्चों, ईडी जोड़ देना है सिंपल, ओके। सेट टू का ऑर्डरेट हो जाएगा। अगर आपका दोस्तों रिक्वेस्ट किया जा रहा है तो सेट टू को किसमें बदल दोगे, रिक्वेस्टेड, रिक्वेस्ट के आगे ईडी जोड़ देना है सिंपल, ठीक है। चलिए इस तरह विश दिया जा रहा है तो विश्ड हो जाएगा, ब्लेस दिया जा रहा है तो ब्लेस्ड हो जाएगा, कर्स दिया जा रहा है तो कर्स्ड हो जाएगा सेट टू का, ओके। डैट का यूज बिल्कुल भी नहीं करते, हम टू लगा देते हैं सिंपल, ठीक है। डैट का यूज नहीं करते, टू लगा देते हैं, और कहीं कहीं डू लिखा रहता है, डू लिखा होता है ना, तो डू को हम काट देते हैं, हटा देते हैं, उसको वहां से रिमूव कर देते हैं सिंपल, ठीक है, ये ध्यान रखें। जैसे यही क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, हमने किया हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है स्टार्टिंग में, आपको समझ में आए कि टीचर ने कहा है लड़कों से do not make noise in the in my class, अपने कक्षा में, मेरी कक्षा में दोस्तों आवाज़ मत करे करो, ठीक है। ये टीचर बच्चों को कह रही है, तो ये क्या एक ऑर्डर ही ना है, तो लिखेंगे यहाँ पर सेट टू का बस ऑर्डरेट हो जाएगा, the teacher ordered the boys, और डू को हटा देंगे बच्चों, डू को हटाकर क्या लगा देंगे, टू लगा देंगे, बाकी चीजें उसी तरह उतार देंगे प्यारे बच्चों। Do not make noise in, in my का प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा भाई, किसी तीसरे व्यक्ति से अगर इसी दोस्तों जो टीचर ने ऑर्डर बच्चों को दिया है उसी बात को अगर हम तीसरे व्यक्ति से कहेंगे तो हम यही ना कहेंगे कि जो हमारी अध्यापक कह रही है ना, अध्यापक कह रही है कि हम उनके कक्षा में प्यारे बच्चों, उनके कक्षा में आवाज़ ना करें। किसी तीसरे व्यक्ति को अगर इसी तरह ना कहेंगे हिंदी में कि भाई अध्यापक हमसे कह रही थी कक्षा में कि हम उनके कक्षा में प्यारे बच्चों आवाज़ ना करें, यानी कि माइक का हम क्या इसमें चेंज हो जाएगा प्यारे बच्चों, उनके यानी कि हर, हर कक्षा यानी कि हर क्लास में हम क्या करें, शोर ना करें। तो the teacher order the boy to not make noise in my का हो जाएगा हर, उनके कक्षा में हम क्या करें दोस्तों, शोर ना करें किसी व्यक्ति से अगर हम कहेंगे तीसरे से तो यही कहेंगे हर क्लास सिंपल, ठीक है। तो इस तरह हमने इसका भी बना दिया। चौथा भी देख लीजिए प्यारे बच्चों, ये है कि he said to me please help me, okay, यहां पर रिक्वेस्ट की जा रही है तो यहां पर सिंपली क्या कर देंगे, सेड टू को रिक्वेस्टेड में बदल देंगे। तो लिखेंगे यहां पर ही रिक्वेस्टेड, रिक्वेस्टेड ईडी जोड़ दिया हमने, मी टू हेल्प मी प्यारे बच्चों, ओके। जैसे यहां पर प्यारे बच्चों हमने क्या कर दिया, डू जो लिखा था आगे इसको हटा दिया। जब हमने दोस्तों यहां पर रिक्वेस्टेड लिख दिया है तो प्लीज लिखने की जरूरत हमें नहीं है, सिंपली टू के बाद हेल्प मी, हेल्प, हेल्प। अब इसके बाद मी किसमें चेंज होगा आप हमें बताइए, आप हमें बताइए। कहीं कहीं कंफ्यूजन होता है तो इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हम कॉन्सेप्ट हमने आपको समझाया था कि अगर वो हमसे कह रहा है कि मान लो वो ये क्या है, वो है, ओके, और ये क्या है, हम है। अगर वो हमसे कहेगा कि यार मेरी मदद करो, ये हमसे कह रहा है जो बात, ये हमसे बात क्या कही कि मेरी मदद करो, मेरी मदद करो, ओके, ये दोस्तों इस व्यक्ति ने कहा। अगर इसी बात को दोस्तों हम किसी थर्ड पर्सन को जाकर ये बताएं, किसी थर्ड पर्सन को ये बात बताएंगे तो हम क्या कहेंगे कि भाई जो वह है ना, वह है, वो हमसे कह रहा है कि हम उसकी मदद करें। यही बात हम किसी दोस्तों तीसरे व्यक्ति से बात कहेंगे तो हम क्या कहेंगे कि भाई वो जो व्यक्ति है कि वो हमसे कहोगे कि वह हमसे कह रहा है कि हम उसकी मदद करें, हम उसकी मदद करें, क्या हम उसकी मदद कर दें, ये हमसे कह रहा है तीसरे व्यक्ति से। तो यहां पर प्यारे बच्चों क्या हो गया, मी का क्या हो गया, उसकी, यानी कि लड़का है ना, हिम, ओके सिंपल, ठीक है। तो इस तरह आपको करना है। बाकी अगर आप रूल याद किए हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ओके। तो इस तरह यहाँ पर फाइव क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन है कि the teacher said to me go from the class, यानी टीचर ऑर्डर दे रही है, सेट टू का ऑर्डर में कर दोगे और गो फ्रॉम द क्लास, ये सिंपली क्या कर दोगे, इसको छाप देना है, इसका आंसर कमेंट करना है पर बच्चों आपको बनाकर कॉपी में अभी जस्ट, ठीक है। उसके बाद सिक्स है, सिक्सवा क्वेश्चन है कि he said to me can you spare some money, वो मुझसे कहता है कि क्या तुम कुछ पैसे दे सकते हो, क्या तुम कुछ पैसे उधार दे सकते हो। तो इसको आइए देखते हैं, आप बताइए ऑर्डर है कि रिक्वेस्ट कर रहा है, क्या उसको कहेगा मैं तुमको ऑर्डर देता हूं मुझे कुछ पैसे उधार दो, नहीं ना, ये रिक्वेस्ट कर रहा है। तो लिखेंगे यहां पर कि ही सेट टू को रिक्वेस्टेड में बदल देंगे, यहां पर simple he requested me to spare some money, to spare some money. तो यहां पर वर्ब से जहां पर भी आपको वर्ब दिख जाए ना, यहां पर सब्जेक्ट वगैरह ये सब हट जाएगा प्यारे बच्चों, इस सब का कहीं यूज नहीं है, क्योंकि टू लगाओगे तो क्या लिखना शोभा देगा कि he requested me to can you spare some money, अच्छा नहीं लगेगा, आप ही सोचो। तो यहां पर लिखेंगे he requested me to spare some money, ये थोड़ा अच्छा लगेगा, खुद से भी कॉमन सेंस लगाओ, ठीक है। He requested me to spare some money, simple, ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट रहेगा प्यारे बच्चों। इसी तरह हमें करना है एग्जाम में अगर आ जाए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। The boys Said to his mother please give me some pencil. Boys क्या कर रहे हैं, अपनी माँ से कह रहे हैं कि मुझे क्या कर दो, कुछ पेंसिल दे दो। बॉयज क्या करें, मदर से अपनी माँ से कह रहे हैं कि मुझे कुछ पेंसिल दे दो, ठीक है। तो यहाँ पर भी रिक्वेस्ट हो रहा है, अपनी माँ से रिक्वेस्ट करेंगे, ऑर्डर तो देंगे नहीं, प्लीज़ भी लिखा हुआ है। तो आप इसको जब बनाएंगे प्यारे बच्चों, सेंटेंस को जब कन्वर्ट करेंगे तो प्लीज़ को हटा देना, सीधे वर्ब जहाँ पर भी आपको दिख जाए, वर्ब जहाँ से दिख जाए यहीं से दोस्तों पूरा छाप देना, ओके। और बात आई मी की, मी किस में चेंज हो जाएगा, मी किस में चेंज हो जाएगा प्यारे बच्चों, आप ही बताओ। आप कहोगे सर इस चीज़ को पहचानने के लिए रूल हमें तो याद नहीं है, लेकिन हम क्या करेंगे, कॉन्सेप्ट का यूज करेंगे। यहाँ पर बच्चों बनाएंगे, लड़के हैं, ये क्या है, बॉयज़ है। आप माइंड में ये चीज़ सोचना है, बॉयज़ है, यहाँ पर माँ है बच्चों, माँ, ठीक है। तो बॉयज़ माँ से, बॉयज़ ने माँ से कुछ बात कही, ओके। अगर ये माँ किसी और से कहेंगी प्यारे बच्चों, किसी थर्ड पर्सन से, तो क्या कहेंगी कि भाई वो जो लड़के कह रहे हैं ना, वो लड़के कह रहे हैं कि मैं उनको कुछ पेंसिल दे दूँ, मैं उनको कुछ पेंसिल दे दूँ, उनको, उनको, मैं उनको कुछ पेंसिल दे दूँ, यानी कि टू गिव हिम, मी का क्या हो जाएगा, उनको मतलब कि हिम, मैं उनको कुछ पेंसिल दूं, मैं पेंसिल दूं यानी कि गिव करूं, पेंसिल गिव करूं हिम, ओके। तो यहाँ पर हिम किस में चेंज होगा, ये हिम में चेंज हो जाएगा। बाकी सब कॉन्सेप्ट की तरह उतार देना, ये आपका होमवर्क है सिंपल, ठीक है। हमने बाकी क्वेश्चन प्रैक्टिस करा दिए आपको इस, इससे रिलेटिव। उसके बाद आठवां क्वेश्चन आइए देखते हैं बच्चों, आपका ब्लेस से संबंधित। यहाँ पर देख रहे हो ना, मैं लिखा है ना, मैं you live long, ऐसे ही पता चल रहा है कि हमारा भाई क्या कर रहा है, ब्लेस कर रहा है प्यारे बच्चों। तो यहाँ पर लिखेंगे the brother, brother set, set का क्या हो जाएगा बच्चों, ब्लेस हो जाएगा। तो लिखेंगे my brother blessed me to, जहां पर वर्ब दिखे वहां से चीजें छाप देना, यानी कि लिव लॉन्ग, सिंपल, ठीक है, ठीक है। चलिए, या फिर कई बुक में ना प्यारे बच्चों इसको कुछ अलग तरीके से भी लिख कर दिया रहता है, इस, इस तरह भी आप बना सकते हो एग्जाम में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। माय ब्रदर ब्लेस्ड, बाकी सब वही रहेगा, my brother blessed me, blessed me that, that जोड़कर कभी कभी एग्जामों में आप डैट जोड़कर भी कई बुकों में बनाया गया है सिंपल। यहाँ पर my brother blessed me that, यहाँ पर प्यारे बच्चों यू आपका मी के अकॉर्डिंग कैसे चेंज हो जाएगा, मी के अकॉर्डिंग यू आपका आई हो जाएगा, आई मे लिव लॉन्ग, ओके। तो इस तरह कई बुकों में बनाया गया है, तो आप ऐसे भी बना सकते हो, ये भी सही है, ये भी सही है, कोई भी आपका एक टका का भी दोस्तों दिक्कत नहीं है। लाइक नौवा क्वेश्चन देखिए, the hermit said me may you all go to hell, go to hell यानी कि यहाँ पर कहा जा रहा है कि तुम भाड़ में जाओ, यानी कि यहाँ श्राप दिया जा रहा है, यहाँ पर श्राप, श्राप दिया जा रहा है, ओके। तो यहाँ पर वही कर्स कर देंगे, सेट, सेट टू का पैरामीटर कर्स कर देंगे, the hermit, the hermit set to का हो जाएगा cursed that I may go to hell, okay. Simple इस तरह डैट जोड़कर भी आप बना सकते हैं। अब नेक्स्ट मूव करते हैं हम यहाँ, अब यहाँ पर हम पूछा जाए इंट्रोगेटिव में जब आपसे कुछ कोई सेंटेंसेस हो तो उनको कैसे डील करना है सिंपल, ठीक है। और इंट्रोगेटिव में कैसे पता करेंगे, क्वेश्चन मार्क लगा होगा। और इंट्रोगेटिव में आप सभी को पता है जो आपका सेड टू होता है उसको हम किस में कन्वर्ट कर देते हैं, एक्स आस्क्ड में कन्वर्ट कर देते हैं, ओके। और इंट्रोगेटिव का एक उदाहरण हो गया प्यारे बच्चों, जैसे कि हो गया, जैसे हो गया do you know me, okay, you know me, तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लग गया यहाँ पर, तो ये क्या है, इंट्रोगेटिव वाला है चीज़ है, ओके। इसको भी देखेंगे, चिंता मत करें। और जैसे हो गया प्यारे बच्चों वाट, डब्ल्यू एच से शुरू हो गया, what are you doing, okay, तो डब्ल्यू एच से भी शुरू हो सकता है, वेयर आर यू गोइंग, इस तरह आपके इंट्रोगेटिव बन जाते हैं, ओके। और यहाँ पर जब आपका दोस्तों डब्ल्यू एच से शुरू होता है ना, तो यहाँ पर कुछ भी दोस्तों कंजक्शन का यूज हम नहीं करते हैं, ना ही आप डैट का यूज करते हैं, ना ही डैट का यूज करते हैं, ना ही इफ़ का यूज करते हैं। भले ही इसमें हम क्या करते हैं दोस्तों, इस वाले केस में हम इफ़ का यूज करते हैं डैट की जगह, इफ़ का यूज करते हैं डैट की जगह, लेकिन इसमें प्यारे बच्चों जो आपका वाट लिखा होता है, वर लिखा होता है, वेयर लिखा होता है, वही आपका कंजक्शन का कार्य करता है पहले ही से, सिंपल, ठीक है। तो ऐसे सेंटेंसेस को हम इस तरह सॉल्व करते हैं। आइए एग्जाम के थ्रू समझते हैं। यहाँ पर he said to him are you a fool, क्या तुम मूर्ख हो, उसने कहा। तो इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, लिखेंगे you आस्क्ड, आस्क्ड टू का हो जाएगा आस्क्ड, ओके, और हिम, और यहाँ पर दोस्तों देखिए डब्ल्यू एच से शुरू नहीं हुआ है ना, तो यहाँ पर हम इफ कंजक्शन लिखेंगे and are you a fool, इसको कैसे करेंगे पर ओके। तो इसको इस चीज को हमेशा क्या कर देना है आपको, जो भी लिखा हो आर से, do you know me, are you a fool, are you intelligent, okay, where are, were you nice, were you intelligent, कुछ भी हो प्यारे बच्चों, इसको आपको सिंपल पास्ट में बदल देना है, सिंपल पास्ट में बदल देना है। अगर ये प्रेजेंट में लिखा हो, ये प्रेजेंट में है तो इसको सिंपल पास्ट में बदलती है। सिंपल पास्ट में पहले क्या होगा, सब्जेक्ट लिखोगे, फिर आप लिखोगे प्यारे बच्चों वर्ब, ओके, फिर यहाँ पर बाकी चीजें आपकी रहती हैं सिंपल, ठीक है। जैसे सब्जेक्ट क्या है यहाँ पर यू है, लेकिन यू आपका Indirect में दोस्तों इस हिम के अकॉर्डिंग चेंज हो जाएगा, हिम के अकॉर्डिंग यू क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, हिम, यानी कि ही, हिम का दोस्तों सब्जेक्टिव फॉर्म होता है ही, तो यहाँ ही लिखोगे। फिर वर्ब आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर प्रेजेंट में क्या है आर है, तो पास्ट में क्या होगा प्यारे बच्चों, वास होगा, ओके, और ए फुल आप यहाँ पर उतार देना सिंपल, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर। उसके बाद ये क्वेश्चन देखिए ग्यारहवा है आपका, Mahesh said to Rita what are you doing here today, okay. तो यहाँ पर भी उसी तरह करना है, क्वेश्चन पूछा गया है सिंपल, तो उसी तरह करेंगे। महेश सेड टू यानी कि आस्क्ड, महेश आस्क्ड रीता, रीता से पूछ रहा है क्या महेश कि तुम क्या कर रही हो, ओके। यहाँ पर डब्ल्यू एच से शुरू हुआ है तो यही आपका कंजक्शन बन जाएगा, वाट ही कंजक्शन बन जाएगा। और are you doing here, are you, देखो इसी तरह है कि नहीं, यहाँ पर भी आर यू ए फुल, यहाँ पर भी are you doing here today okay तो यहाँ पर इस, इसको भी क्या करेंगे? सिंपल पास्ट में कन्वर्ट कर देंगे यानी कि सब्जेक्ट सब, सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे। सब्जेक्ट क्या है दोस्तों? यू है। लेकिन पहले बच्चों रीता के अकॉर्डिंग सब्जेक्ट आपका क्या हो जाएगा? रीता क्या है दोस्तों? एक लड़की है। लड़की के लिए क्या यूज होता है? सी वाट सी ओके और आर का दोस्तों वाज हो जाएगा वाट सी वाज बाकी सब छाप देना है यानी कि डूइंग इसी तरह रहेगा ओके और हेयर का दोस्तों हेयर का कन्वर्ट हो जाएगा Indirect में देयर और टुडे का पहले बच्चों डैट डे कन्वर्ट हो जाएगा ओके तो ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन मार्क हमेशा हटा देना है रिमूव कर देना है। आप कई बच्चों को नहीं पता होगा सर Indirect में हेयर का देयर होता है, हमें तो पता ही नहीं। तो यार पता करो ना, आइए हम आपको बताते हैं हम क्या करने हैं। हेयर का क्या हो जाएगा, हमेशा देयर हो जाता है जब Indirect में बदलते हैं। टुडे का पहले बच्चों हमेशा डैट डे हो जाता है दोस्तों Indirect में जब कन्वर्ट करते हैं। यस्टरडे अगर लिखा होता है तो उसका हो जाता है the previous day, the previous day हो जाता है। दिस लिखा है तो दिस का डैट हो जाता है। टुमारो लिखा है, टुमारो का हो जाता है the next, the next day okay तो ये ध्यान रखना है आपको सिंपल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, son why you have disturbed, क्यों तुम डिस्टर्बेड हो, फादर पूछ रहे हैं सन से। तो आसान है, इसको भी कर देते हैं। फादर पूछ रहे हैं तो सेट टू का हो जाएगा आस्क्ड his son लिखेंगे यहाँ पर, हिज सन, और वाई यहाँ पर लिखा है ना तो वाई आपका कंजक्शन की तरह कार्य करेगा, इफ दैट कुछ नहीं लिखेंगे। और why you have disturbed, okay तुम क्यों dist, why you have disturbed, okay तो यहाँ पर यू आपका क्या हो जाएगा, किसके अकॉर्डिंग चेंज हो जाएगा, सन के अकॉर्डिंग। सन क्या है दोस्तों, एक लड़का है, ओके तो लड़के के लिए क्या यूज करते हैं, ही यूज करते हैं। तो वाई ही हैव का क्या हो जाएगा, हैड हो जाएगा, पास्ट में हैव का हैड हो जाता है, आपको पता है simple. Why he had disturbed, disturbed आपको इस तरह उतार देना है सिंपल, और क्वेश्चन मार्क रिमूव हो जाएगा, ओके तो ये हो गया इसका भी आंसर। आइए एक और क्वेश्चन करते हैं और भी अच्छा क्लियर करते हैं आपका। जैसे Sita said to Rita, Sita said to Rita are you, are you well, क्या तुम अच्छी हो, क्या तुम वेल का कभी कभी दोस्तों मीनिंग अलग भी होता है, आप ध्यान रखिए। Are you, are you well, तो इसको भी कन्वर्ट करते हैं। सीता क्या करिए, क्वेश्चन मार्क लग गया यानी कि इंट्रोगेटिव है, सीता पूछ रही है यानी कि सीता लिखेंगे, सीता सेट टू का हो जाएगा आस्क्ड, सीता आस्क्ड रीता, किससे, रीता से। और यहाँ पर डब्ल्यू एच वर्ड नहीं है यानी कि यहाँ पर इफ हम लगाएंगे, इफ और सब्जेक्ट लिखेंगे दोस्तों, यहाँ पर सब्जेक्ट क्या लिखेंगे, यू लिख देंगे, नहीं, रीता के अकॉर्डिंग सब्जेक्ट आपका चेंज हो जाएगा। रीता क्या है, एक लड़की है, लड़की है ना, तो लड़की के लिए सी लिखेंगे यहाँ पर, इफ सी, और आर का दोस्तों हो जाएगा वाज, पास्ट में आर का दोस्तों पास्ट में वाज हो जाएगा, और वेल आपका यहाँ पर इस तरह उतार देंगे सिंपल दोस्तों, क्वेश्चन मार्क हट जाएगा सिंपल, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर सिंपल, ठीक है।
तो यहाँ तक अगर आपने कर लिया अच्छे तरीके से तो इससे ज़्यादा आपको करने की जरूरत नहीं एग्जाम में, क्लास इलेवंथ हो या ट्वेल्थ हो। लेकिन कभी-कभी ऐसे वर्ड भी आ जाते हैं सेंटेंस जिसमें दोस्तों अचानक खुशी का व्यक्त हो, सडन एक्सप्रेशन जब यूज होता है, जैसे कि मान लो कोई अचानक दोस्तों खुशी जब व्यक्त होती है, ओके, चाहे वह खुशी वाली चीज़ें हो चाहे दुख वाली चीज़ें हो, जैसे hurray we won the match, तो यहाँ पर खुशी है अचानक। लेकिन अलास जब आ जाता है ना कि जैसे कि लिख दिया रीता सैड अलास, यहाँ पर क्या है दुखी वाली चीज़ें हैं। तो ऐसे में ना दोस्तों हम क्या करते हैं ना, सैड टू लिखा हो या कुछ भी हो, सैड लिखा हो, उसको हमेशा एक्सक्लेम्ड विथ जॉय एवं अलास के केस में एक्सक्लेम्ड विथ सॉरो कर देते हैं। बस यहाँ पर ये दो चेंजेस है, बस ये ध्यान रखना है आपको। वैसे बहुत कम पूछा जाता है लेकिन हमने आपको बता दिया। खुशी में क्या कर देंगे, एक्सक्लेम्ड विथ जॉय लिखेंगे, दुखी वाली चीज़ों में एक्सक्लेम्ड विथ सॉरो लिखेंगे। लाइक यहाँ पर दोस्तों प्लेयर्स कहते हैं कि hurray we won the match, players कह रहे हैं कि वो मैच जीत गए, सिंपल यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ, यहाँ पर सब कुछ सेम है प्यारे बच्चों। कहती है रीना कहती है alas I am dumb unwell, तो अलास का हो जाएगा एक्सक्लेम्ड विथ सॉरो, एवं आई, आई हमारा दोस्तों क्या करी, रीना के अकॉर्डिंग आई का आप सी कर देंगे सिंपल। जैसे यहाँ पर प्लेयर्स था तो प्लेयर्स के अकॉर्डिंग दोस्तों क्या है, हमने दे चेंज किया क्योंकि ये प्लेयर्स तो बहुत सारे लोग होंगे, उनके लिए हम दे यूज कर दिया यहाँ पर, ओके। और यहाँ पर रीना एक लड़की है, एक ही लड़की है, तो उसके लिए हमने सी लगा देना है आपको आई की जगह, और एम का आपको क्या कर देना है, वास कर देना है, बाकी उतार देना है। यहाँ पर एक्सक्लेम्ड विथ जो सॉरो लिखकर रीना लिखकर आपको डैट से आपको जोड़ देना है सिंपल, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क रहेगा। चलिए, तो काफ़ी लंबी वीडियो थी दोस्तों, ज़्यादा लंबी नहीं थी। आई होप आपने अच्छे तरीके से क्लियर किया होगा, हर एक चीज़ नोट किया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो जाने से पहले यही कहेंगे कि एक छोटा सा लाइक आप जरूर करके जाइएगा मेहनत के लिए हमारे, और सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, और शेयर एक जरूर करें पर बच्चों। शेयर आपके लिए, आपका एक शेयर हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है। आपको पता है पर बच्चों, आप एक एक बच्चों को शेयर करोगे तो काफ़ी बच्चों को हमारे वीडियो की हेल्प से, हेल्प वीडियो की सहायता से हेल्प मिलेगा और हमें बहुत ही खुशी होगी, ओके। और एक प्यारा सा कमेंट करना मत भूलिएगा। चलिए आप मिलेंगे एक नेक्स्ट धमाकेदार वीडियो के साथ। लव यू ऑल, अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।